नमस्कार, आप देख रहे हैं N Bharat और मैं हूं नवेंदु शेखर झा। दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में sri lanka और बांग्लादेश के बीच मुकाबला जारी है। बांग्लादेश की टीम ने टॉस जीतकर sri lanka को बैटिंग के लिए निमंत्रण दिया और sri lanka की टीम ने दो सौ उन्यासी रन बनाए। sri lanka की ओर से असलंका ने शतकीय पारी खेली। उन्होंने 108 रन की शानदार पारी खेली जिसमें कि 6 चौके और 5 छक्के लगाए। आज का मुकाबला इस लिहाज से अगर देखें सेमीफाइनल की दृष्टि से तो उतना ज़्यादा अहम नहीं है, क्योंकि बांग्लादेश की टीम ने सिर्फ अब तक एक जीत दर्ज की है, वहीं sri lanka के दो जीत हैं। अगर बांग्लादेश जीतती है तो इससे ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है और अगर यहाँ पर sri lanka जीतती है तो उसके एक परसेंट चांस हैं सेमीफाइनल में जाने के, लेकिन उसके लिए अगले मुकाबले जीतने होंगे और ऊपर की जितनी टीम है टॉप तीन में उन सभी को अपना सभी मुकाबला लगभग हारना पड़ेगा। तो sri lanka के लिए कह सकते हैं कि यह एक अंतिम सा मौका है, लगभग नहीं के ही बराबर है। तो बांग्लादेश के लिए अब सेमीफाइनल में जाने का कोई भी चांस नहीं है। बांग्लादेश की टीम का प्रदर्शन पूरे विश्व कप में बहुत ही खराब रहा है। श्रीलंकन टीम ने भी एक तरह से निराश ही किया है। लेकिन बात करेंगे virat kohli की। आज जिस तरह से पूरे विश्व में किंग कोहली की चर्चा हो रही है, उन्होंने वनडे करियर में उनचासवां शतक कल लगा दिया था। ईडन गार्डन में 101 रन नॉट आउट, जिस तरह से दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ धुआंधार पारी खेली, यादगार पारी खेली, क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर के सर्वाधिक शतकों का रिकॉर्ड विराट ने तोड़ दिया और भारत की टीम ने sri lanka को 243 रनों के विशाल अंतर से हराया। भारत की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 326 रन बनाए थे। टीम इंडिया की ओर से श्रेयस अय्यर ने भी अर्धशतकीय पारी खेली थी। अंत के ओवरों में जडेजा ने अच्छी बल्लेबाजी की और किंग कोहली का तो कोई जवाब ही नहीं है। इस विश्व कप में किंग के 543 रन हो गए हैं और वो क्विंटन डिकॉक के बाद दूसरे स्थान पर पहुंच गए हैं। डिकॉक के 550 रन हैं पूरे टूर्नामेंट में। तो वहीं अगर देखा जाए virat kohli के जन्मदिन पर कल टीम इंडिया के गेंदबाजों का भी प्रदर्शन लाजवाब रहा। एक बार फिर से न्यूजीलैंड के तरह जिस मैच में जिस तरह से भारतीय गेंदबाजों ने बॉलिंग की थी, एक बार फिर से कल ईडन गार्डन में उसी तरह की बॉलिंग देखी गई। भारत की ओर से रविंद्र जडेजा ने इस विश्व कप में पहली बार पंजा लगाया। उन्होंने क्रिकेट के सबसे बड़े ऑलराउंडर टीम इंडिया की ओर से युवराज सिंह विश्व कप में 2011 में उन्होंने पांच विकेट प्राप्त किए थे, उनकी बराबरी कर ली। रविंद्र जडेजा बैटिंग से पहले उन्होंने अच्छी बल्लेबाजी की और फिर गेंदबाजी में पांच विकेट चटकाए। इसके अलावा कुलदीप यादव को भी दो सफलता मिली, तो वहीं पर मोहम्मद सिराज ने भी विकेट चटकाए। कल जसप्रीत बुमराह को विकेट नहीं प्राप्त हुए। मोहम्मद शमी ने दो विकेट अपने नाम किए और शमी के अब विश्व कप में 16 विकेट हो गए। अब तक उन्होंने सिर्फ चार मैच खेले हैं।
तो जिस तरह से भारतीय टीम का प्रदर्शन रहा है, आठ में से आठ मैच भारतीय टीम ने जीता है। अब देखना होगा सेमीफाइनल में भारत का सामना किसके साथ होता है। उससे पहले 12 तारीख को टीम इंडिया का सामना नीदरलैंड के साथ होगा। लीग स्टेज का एक मैच बचा हुआ है। भारत की टीम उसमें हो सकता है प्लेइंग इलेवन में बदलाव करे। जो खिलाड़ी बेंच पर बैठे हैं, ईशान किशन, रविचंद्रन अश्विन या फिर प्रसिद्ध कृष्णा जो पांड्या के रिप्लेसमेंट के तौर पर टीम से जुड़े थे, क्या उनको मौका मिलता है? क्योंकि टीम इंडिया पहले ही आठ जीत दर्ज कर चुकी है, उसके 16 अंक हैं और अब नहीं लगता है कि कोई और टीम उसकी बराबरी कर लेगी, क्योंकि अफ्रीका के भी सिर्फ एक मैच बचे हैं और अगर अफ्रीका टीम वो मैच जीतती है तो उसके 14 अंक ही रहेंगे। ऐसे में अब 15 तारीख को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में भारतीय टीम पहला सेमीफाइनल खेलने के लिए तैयार है और ये तय है कि भारत वानखेड़े में ही सेमीफाइनल मैच खेलेगी, यानी दूसरा सेमीफाइनल जो ईडन गार्डन में सत, सत्रह सोलह तारीख को खेला जाएगा। अब देखना होगा उसमें कौन सी टीम खेलती है। पंद्रह को भारत की टीम खेलेगी जो चौथे स्थान पर टीम रहेगी। अब अगर Points Table की बात करें तो टीम इंडिया तो 16 अंकों के साथ पहले स्थान पर है, लेकिन दूसरे स्थान पर साउथ अफ्रीका की टीम है और उसके 12 अंक हैं, उसने 6 जीत दर्ज किए हैं। तीसरे स्थान पर ऑस्ट्रेलिया की टीम 10 अंकों के साथ है, उसने 5 मैच जीते हैं। तो चौथे स्थान पर न्यूजीलैंड की टीम 8 अंकों के साथ है। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के लिए एक एडवांटेज यह है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम को भी दो मुकाबला और खेलना है, यानी उनके पास और वो चार अंक तक जा सकते हैं अगर बढ़ते हैं तो, और उनके कुल चौदह अंक हो सकते हैं। और अफ्रीका अगर अगला मैच जीतती है तो उसके भी चौदह अंक हो सकते हैं। तो अब लग रहा है कि भारतीय टीम का सेमीफाइनल में सामना कहीं न्यूजीलैंड या पाकिस्तान से ना हो जाए, क्योंकि पाकिस्तान की उम्मीदें भी अब तक जीवित है। न्यूजीलैंड के एक मैच बचे हैं और पाकिस्तान के एक मैच बचे हैं। अगर पाकिस्तान की टीम अपना अगला मुकाबला जीतती है तो उसके 10 अंक हो जाएंगे और वो चौथे स्थान पर पहुंच जाएगी, और अगर न्यूजीलैंड की टीम जीतती है तो वो भी 10 अंकों के साथ चौथे स्थान पर होगी। अब पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमों का मुकाबला अलग अलग टीमों के साथ है। ऐसे में दोनों टीम मुकाबला जीतना चाहेगी। तो उधर अफगानिस्तान एक और दावेदार है, उसके पास दो चांस है, अभी उसके सिर्फ सात ही मुकाबले हुए हैं। दो मुकाबले में अफगानिस्तान की टीम यदि दोनों जीतती है तो फिर उसके 12 अंक हो जाएंगे और वो सबसे ऊपर हो जाएगी और इतिहास एक तरह से अफगानिस्तान के नाम हो जाएगा। नीचे की जितनी भी टीमें हैं उनके लिए दरवाजे बंद हो गए हैं। sri lanka, बांग्लादेश, इंग्लैंड, नीदरलैंड, इन टीमों को अब सेमीफाइनल में नहीं देखा जाएगा। लेकिन जिस तरह से टॉप की टीमों ने प्रदर्शन किया है, खासकर टीम इंडिया, अब लग रहा है कि इस बार विश्व कप जीतने का सपना तीसरी बार पूरा होने वाला है और ट्रॉफी उठाते rohit sharma नजर आएंगे। कल विराट के जन्मदिन पर जिस तरह से विराट ने प्रदर्शन किया है, इस टूर्नामेंट में जिस लय में टीम इंडिया के न सिर्फ बल्लेबाज, गेंदबाज और फील्डिंग, जो सबसे बड़ी बात है भारतीय टीम की फील्डिंग काफ़ी शानदार रही है पूरे टूर्नामेंट के दौरान।
तो अब Points Table में जो तीसरे और चौथे स्थान की लड़ाई है वो काफ़ी दिलचस्प हो गई है और अब फैंस उम्मीद कर रहे हैं कि पाकिस्तान की टीम अपना अगला मैच जीते, अफगानिस्तान की टीम हार जाए और भारत और पाकिस्तान का सेमीफाइनल हो। लेकिन आपको बता दें कि अगर पाकिस्तान की टीम सेमीफाइनल में पहुंचती है तो वेन्यू चेंज हो जाएंगे, मुंबई में मुकाबला नहीं खेला जाएगा। 2008 में आतंकी हमले होने के बाद पाकिस्तान टीम को मुंबई में बैन कर दिया गया था, यानी वो शिफ्ट हो जाएगा और हो सकता है वो गुजरात के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही खेला जाए। तो अब हम भी यही उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान की टीम सेमीफाइनल में पहुंचे और टीम इंडिया उसे सेमीफाइनल में बुरी तरह से हराए। तो अब देखते हैं आज का मुकाबला कौन सी टीम जीतती है, बांग्लादेश या फिर sri lanka. बांग्लादेश को 280 रन बनाने हैं और Points Table में कोई फेरबदल नहीं होगा। तो फिलहाल sports की खबरों में इतना ही। नमस्कार।